हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोग कैसे हैं? I hope सभी लोग खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। आप देख सकते हैं एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत सी, बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत ही सोबर सी डिज़ाइन मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। ये डिज़ाइन छः फंदों में बनने वाली है तो और दो सिलाइयों में की डिज़ाइन है। तो चलिए डिज़ाइन को स्टार्ट करते हैं। इसके लिए जो सिलाई पे फंदे डाले हैं छः छः फंदे के मल्टीपल से डाले हैं, दो फंदे एज स्टिच के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, चार फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू थ्री फोर। चार फंदा सीधा बुनने के बाद धागा आगे करेंगे और दो फंदा स्लिप करेंगे, वन टू, फिर धागे को पीछे कर देंगे। तो ये छः फंदे हो गए। फिर चार चार फंदे सीधे बुनेंगे, वन टू थ्री फोर, चार फंदे सीधे। फिर से धागे को हम आगे करेंगे। ये देखिए, ये एक हो गया और दूसरा धागा आगे किया, दो फंदा स्लिप किया, फिर धागा पीछे किया, फिर चार फंदा सीधा बुन लेंगे, वन टू थ्री फोर। फिर धागे को आगे करेंगे, दो फंदा बिना बुने उतार लेंगे, फिर धागा पीछे करेंगे। लास्ट में ये चार फंदे सीधे और एक एज स्टिच का फंदा है। तो इस तरह से ये हमने सारे फंदे बना लिए। पहली सिलाई ये हमारी है। अब उल्टी सिलाई में देखिएगा, ये हमारी तिरछी सी डिज़ाइन जा रही है। तो अब ये हमें पहली सिलाई, पहला फंदा हम स्लिप करेंगे। तो चार फंदे सीधे थे, इस बार हमारे पांच फंदे उल्टे रहेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव। ये देखिए, ये इन दो फंदे के बीच दो फंदे हमें में से एक फंदा आगे का बुन लेना है। फिर धागा पीछे करेंगे, दो फंदा स्लिप कर लेंगे, फिर धागा आगे करेंगे, फिर चार फंदा, वन टू थ्री फोर, चार फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा स्लिप करेंगे, धागा आगे, फिर चार फंदा उल्टा, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, फिर दो फंदा स्लिप करेंगे, फिर धागा आगे कर लेंगे लास्ट में। अब इधर हमारा एक फंदा कम हो जाएगा। तो इस तरह से ये हमारी दो सिलाई कंप्लीट हो गई।
अब रो थर्ड पे हैं तो ये देखिए दो सिलाई बन चुकी है, तीसरी सिलाई। पहला फंदा हम उतार लेंगे, स्लिप किया, एक दो, दो फंदा सीधा। अब ये देखिए ये हमारा एक हमारी तिरछी में डिज़ाइन जा रही है, तो अब हमारा ये फंदा और ये फंदा स्लिप होगा। तो यहाँ पे दो फंदा सीधा बुनने के बाद फंदा आगे करेंगे और दो फंदा स्लिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर चार फंदे उल्टे, वन टू थ्री फोर, चार फंदे उल्टे, फिर से धागा आगे, दो फंदा स्लिप करेंगे, बिना बुने उतार लेंगे, धागा पीछे करेंगे, फिर चार फंदा, वन टू थ्री फोर, चार फंदा सीधा, फिर से धागा आगे, दो फंदा उतार लेंगे बिना बुने, धागा पीछे, फिर एक दो तीन चार। अब ये देखिए लास्ट में अब हमारे दो फंदे, चूँकि हम हमारी डिज़ाइन तिरछे में जा रही है, एक एक फंदा हर बार घट बढ़ रहा है, तो दो फंदे हम फिर स्लिप करेंगे, फंदा आगे धागा आगे करके दो फंदा स्लिप करेंगे और धागा पीछे करके एक फंदा सीधा बुन लेंगे। हमारी नेक्स्ट रो एक, एक और रो स्टार्ट हो गई। तो ये हमारी चौथी सिलाई है, रो फोर्थ। तो पहला फंदा हम उतारेंगे। अब ये देखिए इसमें फिर से हमारे फंदे बढ़ गए हैं, एक फंदा उल्टा बनाएंगे। इसके बाद धागे को पीछे करेंगे, दो फंदा सिलाई पे उतार लेंगे, स्लिप टू स्टिचेस, धागा आगे करेंगे, फिर चार फंदे उल्टे बुनेंगे, वन टू थ्री फोर, फिर से धागा पीछे करेंगे, दो फंदा सिलाई पे उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, वन टू थ्री फोर, चार फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदा सिलाई पे उतारेंगे, धागा आगे, फिर चार फंदा उल्टा, वन टू थ्री फोर, धागा पीछे, दो फंदा सिलाई पे उतारेंगे, धागा आगे, वन और टू, दो फंदे बुन लिए। तो ये हमारी चार चार सिलाइयों की में ये डिज़ाइन इतनी बनी, दो सिलाइयों छः सिलाई की डिज़ाइन है। फिर उसके बाद रो नई स्टार्ट हो जाती है। फिर अब देखिए फिर से हम इसी को बनाएंगे, वही दो सिलाइयाँ हैं, उसी को बार बार रिपीट करना है। हर बार हमारा फंदा एक घटेगा एक बढ़ेगा। तो एक फंदा स्लिप करने के बाद धागा आगे करेंगे और दो फंदा स्लिप कर उतारेंगे, बिना बुने धागा पीछे, फिर चार फंदा उल्टा, फिर धागा आगे, दो फंदा बिना बुने सिलाई पे उतारेंगे, धागा पीछे, चार फंदा सीधा, धागा आगे, दो फंदा सिलाई पे उतारेंगे, धागा पीछे, वन टू थ्री फोर, चार फंदा सीधा, फिर धागा आगे। ये देखिए हमारी डिज़ाइन एकदम क्लियर हो गई है, कितनी अच्छी सी डिज़ाइन लग रही है, आसान भी है और ख़ूबसूरत भी है। फिर इस तरह से ये देखिए ये हमारी डिज़ाइन कंप्लीट हो गई। सिलाई रो पाँचवीं ये है, रो छठी में फिर से उसी तरह से बनाएंगे। एक फंदा हमारा फिर से शिफ्ट हुआ है। इस बार धागा पहला फंदा स्लिप करने के बाद दो फंदा उल्टा बनाएंगे। फिर ये देखिए इसमें इस फंदे के बीच से तीन फंदा उल्टा, फिर इसे को आपको ध्यान से रख देखना है कि एक फंदा हमारा हर बार घटे बढ़ेगा। फिर दो फंदा स्लिप करने के बाद चार फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, दो फंदा उतारेंगे सिलाई पे बिना बुने, फिर धागा आगे। तो ये देखिए इस तरह से बार बार हमें वही करना है कि दो फंदा सिलाई पे उतारेंगे, धागा आगे करेंगे, फिर चार फंदा उल्टा। अब इस बार देखिए ये हमारे सारे फंदे उल्टे बन जाएंगे। तो ये टोटल हमने छः फंदे उल्टे बन लिए। तो इस तरह से ये हमारी छः सिलाइयाँ बन गई है और ये हमारी छः सिलाइयों का पैटर्न हो गया है। अब हर बार इस एक नई रो स्टार्ट हो जाएगी, एक रो ख़त्म होगी, एक रो स्टार्ट होगी। तो फ्रेंड्स ये देखिए ये डिज़ाइन हमारी कुछ इस तरह से बनेगी, जो बहुत ही आसान है, slip stitch की डिज़ाइन है। अब देखिए जब ज़्यादा सी हम बनाएंगे तो हमारी डिज़ाइन इस तरह से खूबसूरत सी डिज़ाइन बन के तैयार होगी। तो ये इस तरह से तिरछी तिरछी धारियाँ हैं जो बहुत ही अच्छी लग रही है। कोई भी प्रोजेक्ट बनाएंगे बहुत अच्छा बन के तैयार होगा और सीधे उल्टे की बुनाई है, आसान सी, कोई मेहनत भी नहीं है, आसान है, बिगनर्स के लिए भी एक अच्छी डिज़ाइन है। तो I hope कि आपको डिज़ाइन पसंद आई होगी। तो इसे आप ज़रूर किसी अपने प्रोजेक्ट पे बनाएं। अगर आपको किसी आसान सी डिज़ाइन की तलाश हो तो ये ये डिज़ाइन अच्छी है, तो इसे ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप इसे बनाएं और अपना एक्सपीरियंस शेयर करें।
तो ये देखिए, इस तरह से ये इसका पीछे का हिस्सा है, बैक साइड, आगे का ये है। तो अब मुझे इजाज़त दीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर किसी नई डिज़ाइन के साथ आप लोगों के सामने हाज़िर होंगी, कुछ नया लेके आऊँगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। Thank you.